तो डियर स्टूडेंट, ये है इसी वर्ष 2024 का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर, जो भी हमारे बी ए सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं जिनका सब्जेक्ट हिंदी है और उनके हिंदी के फर्स्ट पेपर की परीक्षा लगी है, तो उनको वीडियो कंप्लीट देखनी चाहिए। उनके लिए वीडियो रामबाण साबित होगी और ये महासंग्राम रिवीजन वीडियो होगी आप सभी के लिए, क्योंकि इसमें वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो पिछले वर्षों में लगातार पूछे जा रहे हैं, प्लस इस बार भी आने की चांस है और प्रश्न भी मिलेगा और उसका उत्तर भी मिलेगा, पूरी कंप्लीट आपको जानकारी मिलेगी। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि मुश्किल से पंद्रह मिनट की वीडियो होगी, इसको कंप्लीट देख लीजिएगा। मैं आपको इतनी सारी जानकारी दे दूंगा ना कि आप परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पास ज़रूर होकर आएंगे, ठीक है। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप पचहत्तर में पचहत्तर या सौ में सौ लेकर आएंगे, लेकिन ये पूरी उम्मीद है कि आप कम से कम चालीस से पचास नंबर और अच्छे काफ़ी नंबर से पास होंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये आपका अपना ही चैनल success2u जो कि आपके लिए हमेशा वर्क करता है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो, ठीक है। देखिए, सब्जेक्ट आपका हिंदी, प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है फर्स्ट पेपर, जिसका नाम है भाषा विज्ञान हिंदी भाषा तथा देवनागरी लिपि। तो इसी से जुड़े क्वेश्चन आएंगे। सबसे पहले मैं आपको मॉडल पेपर प्रस्तुत करूंगा कि कैसे आ, आता है पेपर 2024 में, किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। फिर हम आपको महत्वपूर्ण प्रश्न और उसके उत्तर की ओर ले चलेंगे, ठीक है। आ, तो पहले जान लेते हैं कि कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न इस पीडीएफ से या फिर इस मॉडल पेपर से आ सकते हैं आपकी परीक्षा में, उनको मैं सिलेक्ट करा दे रहा हूँ बस, ठीक है। और जब भी पेपर देने जाएंगे तो आपको ऐसे पेपर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसमें कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन भी होंगे। तो सबसे पहले आपको अतिरिक्त उत्तर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और इसमें दिशा निर्देश भी लिखा होता है कि कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में उत्तर लिखना है, तो ये आपको ज़रूर पढ़ लेना है, ठीक है। उसके बाद उत्तर देना है। तो आज के इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि हिंदी शब्द की हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति पर या फिर आप लोग कह सकते हैं उत्पत्ति पर संक्षिप्त संक्षेप में प्रकाश डालिए, ठीक है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है और वांटेड है, आने वाला है, तो हिंदी शब्द के बारे में आपको लिखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। अगला कि भाषा की परिभाषा किन्हीं दो विद्वानों के अनुसार बताइए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है, इसको भी नोट कर लीजिए, ठीक है। हम आपको क्वेश्चन पर सिलेक्ट करा दे रहे हैं मॉडल पेपर से, फिर हम आपको ले चलते हैं महासंग्राम पीडीएफ की ओर। राष्ट्रभाषा और राजभाषा में अंतर, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है, इसको भी नोट कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। पश्चिमी हिंदी की बोलियों के नाम बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अवधी बोली का क्षेत्र बताइए, अगला क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिंदी तथा अंग्रेजी दोनों भाषाओं की लिपियों का नाम लिखिए, ये कम उम्मीद है आने की, ठीक है। मगही के क्षेत्र में बोली जाती है, ये भी कम उम्मीद है आने की। शब्द की परिभाषा दीजिए, महत्वपूर्ण साबित होगा आपके एग्जाम के लिए, ठीक है, ठीक है। शब्द की परिभाषा, वाक्य, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वाक्य किसे कहते हैं, जिनको आप लोग सेंटेंस बोलते हैं, भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। मानक हिंदी किसे कहते हैं, भी कभी कदार आता है। देखिए इसमें वाक्य किसे कहते हैं कब उम्मीद है आने की, लेकिन मानक हिंदी उम्मीद है फंस सकता है क्योंकि ये यूनिक प्रश्न है, ठीक है। तो इसी तरह दस प्रश्न आपको अति लघु उत्तर में देखने को मिलेंगे जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे, कल परसों जब भी आपकी परीक्षा हो, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो अति लघु उत्तर के क्वेश्चन थे, इसमें से जो जो आपकी परीक्षा में आ सकते हैं उनको मैंने बता दिया है कि ये आने की उम्मीद है। बाकी इन सभी का उत्तर भी आपको मिल जाएगा, वो हम आपको देने वाले हैं, कहीं टेंशन लेने वाली बात नहीं, हम आपको उत्तर भी तैयार कर लें, ठीक है। अगर आपने सीरीज क्वेश्चन बैंक नहीं खरीदी तो कोई बात नहीं, ठीक है, हमने तैयार कर लिया उत्तर। अब आगे हम खंडबा की ओर, जहाँ पर आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई है कि भैया कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में आंसर लिखना है, ये आपको पढ़ लेना है, ठीक है, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है। तो लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि भाषा की परिभाषा और स्वरूप पर प्रकाश डालिए। तो भाषा की परिभाषा ये भी हाई लेवल का टॉपिक है, सिंपल सी बात, ये आपके प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का ही नाम है, तो ये प्रश्न तो फंसेगा फंसेगा हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो नोट कर लीजिए इसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हिंदी शब्द समूह पर प्रकाश डालिए। ये क्वेश्चन कम उम्मीद है आने की। हमारा स्पष्ट हम जो कहते हैं तो स्पष्ट कहते हैं, हम क्लियर बात करते हैं। जिस भी प्रश्न के आने की उम्मीद ज़्यादा है या फिर बार बार पूछे जा रहे हैं, उनको मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि इनको ज़रूर तैयार करें। जिन क्वेश्चनों के आने की कम उम्मीद है या फिर बहुत कम पूछे गए हैं, उनको हम आपको नहीं बताएंगे कि इनको तैयार करें, क्योंकि एग्जाम आप लोगों के लगे हैं एक दो दिन में, ठीक है। तो हम ऐसी कंडीशन में हम ये नहीं कहेंगे वो सारे क्वेश्चन तैयार करें जिनके कम आने को उम्मीद है, पता चले क्वेश्चन ना आए और आप बाद में बोलें कि सर आपने जो बताया वो आया ही नहीं, तो ऐसा हम नहीं करते। मान लीजिए महीने दो महीने या फिर डेढ़ महीने या फिर पंद्रह बीस दिन परीक्षा हो गए, तब आप लोग वो सारे क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं जिनकी उम्मीद कम होती है आने की, ठीक है, लेकिन कभी कभार फंस जाते हैं। लेकिन जब परीक्षाओं के एक ही दो दिन लगे तो हम आपको फालतू क्वेश्चन नहीं बोलेंगे तैयार करने के लिए। अगला क्वेश्चन की भाषा तथा बोली में अंतर बताइए। ये सब क्वेश्चन बेसिक वाले हैं जिनको आप लोग अपनी भाषा में बना के भी लिख सकते हैं, थोड़ा डिटेल में, क्लियर शब्दों में, तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। ये नहीं कि आप एकदम स्पेशल जो आ, हिंदी जो एकदम परफेक्ट भाषा में शब्द एकदम सटीक सटीक रखें, ठीक है। अगर नहीं है, नहीं समझ, नहीं तैयारी की है तो आप और अपनी भाषा में बना बना के भी लिख सकते हैं भाषा तथा बोली में। अंतर बताइए, संबंध बताइए, कोई भी क्वेश्चन हो सकता है। अगला कि पूर्वी हिंदी की बोलियों पर प्रकाश डालिए, तो पूर्वी हिंदी के बारे में आप लिख सकते हैं, ठीक है। एक आधा क्वेश्चन पूर्वी हिंदी से जुड़ा पूछा जाएगा, ठीक है, अब वो कोई भी हो सकता है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा कि भाषा विज्ञान की परिभाषा दीजिए और इसके प्रकार बताइए प्लस इसके क्षेत्र के बारे में बताइए, ठीक है। तो ये हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी क्योंकि ये प्रश्न पत्र का नाम है, तो सिंपल सी बात है, प्रश्न फंसेगा ही फंसेगा। प्रश्न पत्र का नाम है तो आएगा ही आएगा, नोट कर लीजिए तुरंत के तुरंत, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न। अगला क्वेश्चन है कि देवनागरी लिपि के नामकरण पर प्रकाश डालिए, यानी कि देवनागरी जो लिपि इसका नाम है, लिपि है, ठीक है, तो इसके बहुत सारे अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग नाम से इसको पुकारा है, संबोधित किया है। तो इसके बारे में लिखना है देवनागरी लिपि के बारे में। ये बहुत ही पॉपुलर टॉपिक है और आज तक मेरी जानकारी के अनुसार जहाँ देवनागरी टॉपिक है या फिर सिलेबस है या फिर आपके सब्जेक्ट में लेसन है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन सिंपल सी बात है कि बनेगा ही बनेगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही हाई लेवल का बहुत ही तगड़ा क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन यहीं पर प्रस्तुत है कि अवधि बोली विशेषताएं बताइए, ये भी कभी कभार आ जाता है। हिंदी भाषा के विकास का इतिहास बताइए, क्वेश्चन नोट कर लीजिए। इस प्रश्न का उत्तर अगर आप अच्छे से तैयार कर लेंगे तो आपके कम से कम 10 से 12 नंबर पर पक्के हो जाएंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा में दो बार देखने को मिलेगा, दो जगहों पर, ठीक है। और अगर एक भी बार आया तो आपको कम से कम 8 से 10 नंबर देकर जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन दीर्घ उत्तर में फिर लघु उत्तर में ही पूछा जाता है बस। तो आप लोगों को कम से कम 8 से 10 नंबर तो पक्के हो जाएंगे, कम से कम की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब आ गए हम खंडसा की ओर, यहाँ पर आपको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पहला क्वेश्चन है कि हिंदी भाषाओं तथा बोलियों का वर्गीकरण वर्गीकरण करते हुए व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो क्वेश्चन उम्मीद है, लेकिन कम उम्मीद है आने की, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला है कि टिप्पणी लिखना है ध्वनि पे, शब्द पे, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद रूप, वाक्य, प्रयोग, तो अगर इनके बारे में समय है तो तैयार करें, तो भाई इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि देवनागरी लिपि के गुण दोष बताइए, ठीक है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, यानी कि संभावना। अगला कि भारतीय आर्य भाषा के शब्द संप्रदाय का परिचय देते हुए ऐसे वर्गीकरण का उल्लेख कीजिए। क्वेश्चन बहुत कम आने को उम्मीद है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर समाप्त होता पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे तो कुछ आपको ऐसे ही क्वेश्चन पेपर और मॉडल पेपर आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ध्यान रखना है, इसमें जो जो क्वेश्चन मैंने आपको बताया इनको तो विशेष करके तैयार कर लेना है, ठीक है। अब हम ले चलते हैं आप सभी को महासंग्राम पीडीएफ की ओर, जहां पर इन सभी प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे और इनके अलावा अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और उसके उत्तर हैं, उसकी ओर ले चलते हैं, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, ये है हमारी BA six semester Hindi first paper की महासंग्राम पीडीएफ। इसमें जो मॉडल पेपर अभी आपको मैं दिखा रहा था जिसमें क्वेश्चन थे, वो सभी क्वेश्चन और उसके उत्तर इस वीडियो में शामिल हैं। हो सकता है दो चार क्वेश्चन ना हो, लगभग सभी प्रश्नों का उत्तर मिलेगा, दो चार को छोड़ के हो सकता ना हो। और बाकी अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और उसके उत्तर हैं जो आपके एग्जाम के लिए रामबाण साबित होंगे। तो पहला प्रश्न है कि विश्व हिंदी दिवस का आयोजन कब किया गया? बहुत ही प्रमुख और बहुत ही आपको जानने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। ध्यान से सुनेंगे कि 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस घोषित किया गया। कब घोषित किया गया? 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस की घोषणा की गई और अभात शिप मुख्यालय में इस अवसर पर माननीय अध्यक्ष महोदय एवं सदस्य सचिव महोदय की उपस्थिति में एक संग गोष्ठी का आयोजन किया, जिसमें अभात शिप के सभी अधिकारी कर्मचारियों द्वारा भाग लिया गया। कार्यालय की कार्यविधि में हिंदी को बढ़ावा देने संबंधित सुझाव दिए गए। अध्यक्ष महोदय एवं सदस्य सचिव महोदय द्वारा स्टाफ को अपना अधिक से अधिक कार्य हिंदी में करने हेतु प्रोत्साहित किया, ठीक है। तो सिंपल सा इसको लिखेंगे। सबसे पहले 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस घोषित किया गया और बहुत सारे जो अधिकारी कर्मचारी थे उनकी अगुवाई में उनके बैठक में जो मीटिंग हुई, इसमें ये निर्णय लिया गया है कि हिंदी को जो बढ़ावा दिया जाए और प्लस इस कार्य में अधिक से अधिक कार्य किया जाए और लोगों को प्रोत्साहित भी किया जाए, ठीक है। तो ये रहा इसका मुख्य सार, तो इसी प्रकार लिखेंगे अगर प्रश्न आता है तो उत्तर। अगला कि देश की राजभाषा क्या है, इसके बारे में बताइए। तो संविधान अनुच्छेद, ठीक है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस एक अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। ध्यान से सुन लीजिएगा, अनुच्छेद तीन सौ इकतालीस के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी, संघ की राजभाषा हिंदी और जो लिपि है वो देवनागरी होगी। इस बात को ध्यान रखेंगे। संघ के शासकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाली अंकों का रूप भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा, ये भी पॉइंट ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे अगर प्रश्न आता है देश की राजभाषा क्या है इसके बारे में। तो अगला भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण साबित हो सकता है कि लिपि देवनागरी और हिंदी का क्या अभिप्राय है। तो ध्यान से सुनेंगे, सरकार की, संघ सरकार की राजभाषा, संघ सरकार की राजभाषा हिंदी और लिपि के लिए देवनागरी लिपि का प्रयोग किया जाएगा तथा अंकों का रूप अंतर्राष्ट्रीय रूप अर्थात दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस होगा, ठीक है। ये अंकों के रूप में इनको अंतर्राष्ट्रीय रूप में मान्यता दी गई है, ठीक है, अब इनका प्रयोग किया जाएगा, तो ध्यान रखेंगे इसके बारे में बेसिक परिचय। अगला क्वेश्चन कि राजभाषा हिंदू को, राजभाषा हिंदी को लागू करवाने की जिम्मेदारी किसकी है? तो ध्यान से सुनिए उत्तर, संघ सरकार, सरकार की राजभाषा नीति के अनुसार इसे केंद्र सरकार के सभी मंत्रालयों, विभागों तथा इन मंत्रालयों विभागों के समृद्ध तथा अधीनस्थ कार्यालयों में लागू किए जाने का कार्य राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय के द्वारा देखा जाता है। इसे लागू करवाने की जिम्मेदारी इन मंत्रालयों, विभागों, संबंधों तथा अधीनस्थ कार्यालयों के कार्यालय प्रमुख की है। राज्य भाषा हिंदी के संबंध में किए जा रहे कार्यों को विभाग की वेबसाइट जो यहाँ पर Rajbhasha dot N I C dot in है और Rajbhasha dot G O V dot in है, इस पर अवलोकन किया जा सकता है। तो इस प्रकार लिखेंगे आप राजभाषा हिंदी को लागू करने की जिम्मेदारी किसकी, उसके बारे में परिचय। हालांकि हमेशा नहीं आता है लेकिन कुछ उम्मीद है फंसने की बस। अगला है कि उच्चतम न्यायालय हाई सॉरी उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालयों आदि के संबंध में प्रयोग की जाने वाली भाषा कौन सी है? तो ध्यान से सुन लीजिए, भारतीय संविधान भाग सत्रह अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस और उनचास में उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालयों आदि के संबंध में प्रयोग की जाने वाली भाषा के बारे में जानकारी दी गई है। इस बात को ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। अगला है कि देवनागरी लिपि के नामकरण पर बहुत सारी समस्याएं आई हैं और बहुत सारे लोगों ने अलग अलग इसको संबोधित किया है, तो उसी के बारे में है, ठीक है। तो पहला जो है कि कुछ विद्वानों ने इसका नाम नगर से जोड़ा है, अर्थात नगर की भाषा होने के कारण इसका नाम नागरी है। दूसरा है कि देवनगर यानी काशी में प्रचलित होने के कारण इसे देवनागरी लिपि या फिर देवनागरी नाम दिया गया। अगला कि कुछ लोग गुजरात के नागर ब्राह्मणों से इसका संबंध स्थापित करते हैं।
अगला पॉइंट है कि डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा के अनुसार मध्य युग में स्थापत्य की शैली की नागर इसमें चतुर्भुजी आकृतियाँ होती थी। नागरी लिपि में चतुर्भुज अक्षरों में सामाभा के कारण इसे देवनागरी कहा गया। ठीक है, तो अलग अलग विद्वानों के अलग अलग मतभेद हैं, अलग अलग इनके अपने अपने फीडबैक हैं, लेकिन आपको थोड़ा बहुत तैयार कर लेना है बस। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि पूर्वी हिंदी की बोलियाँ कितनी हैं, देख लीजिए, पढ़ लीजिए। यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि हिंदी की पूर्वी बोलियों में अंग, ठीक है, अंग्राकिंद, ठीक है, बोलियों का परिगणन होता है। नंबर एक अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। तो इन तीन भाषाओं को फर्स्ट पे रखा गया, ध्यान रखेंगे। अगला कि राजधा-, राजस्थानी हिंदी की प्रमुख बोलियों का सामान्य परिचय दीजिए। तो ये दे पढ़ लीजिए, राजस्थानी हिंदी की प्रमुख बोलियां आप लोगों की समक्ष प्रस्तुत हैं। पहले राजधानी सॉरी पश्चिमी राजस्थानी मारवाड़ी, उत्तरी पूर्वी राजस्थानी में मेवाती बोली जाती है, मध्य पूर्वी राजस्थानी में जयपुरी, दक्षिणी पूर्वी राजस्थानी में मालवी और दक्षिणी राजस्थानी में निमाड़ी। ठीक है, तो ये कुछ हैं राजस्थान की प्रमुख बोलियां एवं उनका बेसिक परिचय, ध्यान रखेंगे। अगला के तद्भव का अर्थ स्पष्ट करते हुए हिंदी के, के तद्भव शब्दावली की परिचय दीजिए। ठीक है, तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, तद्भव और तत्सम। उसके बाद अगला क्वेश्चन है अपभ्रंश क्या, ये भी हमेशा तो नहीं पढ़ फंसा, लेकिन कुछ परीक्षाओं में देखने को मिला है। मानक हिंदी देख लीजिए, मॉडल पेपर में क्वेश्चन था, उसी का उत्तर पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है पुरानी हिंदी से क्या तात्पर्य, ये उम्मीद बहुत कम है आने की। ठीक है, बाकी ये आप देख सकते हैं, मतलब पढ़ सकते हैं, उत्तर है ही। अगला है कि अवहट्ट को परिभाषित कीजिए। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। अगला हार्ड लेवल का क्वेश्चन है कि देवनागरी लिपि की प्रमुख विशेषताएं कौन-कौन सी हैं। तो देवनागरी लिपि की प्रमुख विशेषताओं में नंबर एक पे है वर्णमाला का व्यवस्थित वर्गीकरण, दूसरा है लिपि चिन्हों के ध्वनि अनुरूप का नाम, और एक ध्वनि के लिए एक चिन्ह का प्रयोग। ठीक है, ये कुछ प्रमुख देवनागरी लिपि की विशेषताएं हैं, क्वालिटियां हैं, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि भाषा विज्ञान किसे कहते हैं। बहुत ही हाई लेवल का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तैयार कर लीजिएगा इसके बारे में। अर्थ किसे कहते हैं, उम्मीद कम आने की। ठीक है, महत्व भी कम है उम्मीद आने की। ठीक है, अर्थ के महत्व के बारे में आप थोड़ा पढ़ सकते हैं। ठीक है, पूरी पीडीएफ आप लोगों की समक्ष प्रस्तुत ही है। ठीक है, तो इसी तरह आपको आपकी परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलेंगे। और भी प्रश्न हैं इस पीडीएफ में, तो सिंपल सी मैं आपको बता दे रहा हूँ पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी, कहाँ पे डाउनलोड करना, ध्यान से सुन लीजिए पहले। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, तो वहाँ पर व्हाट्सअप और Telegram का लिंक मिलेगा, तो आप दोनों से ज्वाइन हो सकते हैं। ज्वाइन होने के बाद जैसे आप व्हाट्सअप पे ज्वाइन हो, से जैसे आप व्हाट्सअप पे जो लिंक दिया गया है उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, क्लिक करते ही आपको एक नए पेज पे ले जाएगा। ठीक है, मतलब कि आपको चैटिंग के लिए दिख जाएगा कि हाँ चैट आप कर सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर आप लिख दीजिएगा कि सर हमें B S six semester Hindi के फ़र्स्ट पेपर की महासंग्राम पीडीएफ चाहिए। जैसे आप इतना लिखेंगे तो हम आपको सेंड कर देंगे, ठीक है। तो ये प्रोसेस करके आप लोग पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है। तो ये पूरी पूरी महासंग्राम PDF plus model paper plus हमारे पास एक और पीडीएफ है, क्वेश्चन और उसके उत्तर भी शामिल हैं। तो पूरी पूरी आपको हम देने वाले हैं, तो ये आपको आ, मिल जाएगा ये पूरा का पूरा पीडीएफ, ठीक है। तो तैयारी कर लीजिएगा और आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछेंगे और हम आपको मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद। और हाँ, सभी प्रश्नों को उत्तर देकर आइएगा, कोई भी क्वेश्चन छोड़ कर मत आइएगा, क्योंकि किसी भी प्रकार की कोई भी माइनस मार्किंग है नहीं, ठीक है। तो आप लोग बाद में सोचे कि माइनस मार्किंग होगी, हम सभी प्रश्नों को उत्तर ना दें, तो इस बात को दिमाग से हटा दीजिएगा, ठीक है। बाकी मिलते हैं एक और नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।